एक अक्टूबर राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप अपनी दिनचर्या को एक नई दिशा देंगे। अपनी हमेशा काम करने की आदत छोड़ें और अपने दोस्तों के साथ कहीं घूमने जाएं। अपने पुराने विचारों को त्याग कर नए विचारों को अपने जीवन का हिस्सा बनाएं। आज अपने आप को एक नया जीवन देने का दिन है। नए विचारों से अपने जीवन में आए बदलाव को देखकर आप खुद ही बहुत खुश होंगे।
एक अक्टूबर राशि मेष रोमांस।
आपके संबंध में नई उत्तेजना को घर बैठकर व्यर्थ ना करें। साथ साथ फिल्म देखें या अन्य आनंददायक कार्य करें। इससे जीवन की नीरसता दूर हो जाएगी।
एक अक्टूबर राशि मेष करियर।
आज आप पाएंगे कि आपका कार्यक्षेत्र बदल गया है या फिर आपने कोई नई नौकरी कर ली है। ये किसी नई शुरुआत का समय है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। इस बदलाव से परेशान न हों, इससे आपको लाभ ही होगा और आपको अपने लक्ष्य के और नजदीक जाने में मदद मिलेगी।
एक अक्टूबर राशि मेष फाइनेंस।
आपका सावधानी पूर्वक किया गया कार्य आपके आर्थिक दबाव को काफी हद तक कम कर सकता है। पूंजी निवेश करते समय आपको व्यवसाय के नए नए तरीके अपनाने चाहिए। इसके लिए किसी अनुभवी से सलाह लेनी चाहिए, वे चाहे आपसे ओहदे में बड़े हों या उम्र में। यदि इसमें आपको सफलता मिली तो परिणाम प्रशंसनीय हो सकता है।
एक अक्टूबर राशि मेष हेल्थ।
आज आप पाएंगे कि अचानक आपका स्वास्थ्य बिगड़ रहा है। ये आपको गहन चिंता में डाल सकता है, जिससे आपको मानसिक दुविधा भी होगी। आप होशियार रहें और स्वयं जरूरत अनुसार उपचार भी करें। इससे आप थोड़ा हल्का भी महसूस करेंगे।
एक अक्टूबर राशि वृष ओवरव्यू।
आज आप अपने काम से संबंधित यात्रा की तैयारी करेंगे। ये यात्रा आपको सफलता दिलाएगी। इस यात्रा पर जाते समय अपने बिजनेस कार्ड साथ ले जाना न भूलें। हो सकता है वहां आपकी मुलाकात कुछ नए लोगों से हो।
एक अक्टूबर राशि वृष रोमांस।
आज का दिन एक यादगार दिन साबित हो सकता है, जिसमें आपने अपने साथी के साथ एक अच्छा लंबा समय व्यतीत किया हो। ये मौका न केवल रोमांटिक यादगारों को समेटने का साबित होगा, वरन आपसी रिश्तों, प्यार व एक दूसरे को और अच्छी तरह समझने का भी होगा। अर्थात आज का दिन आपके लिए वो मौका लेकर आएगा जिसमें कि आप अपने साथी से अपने रिश्तों को और अधिक मजबूत कर सकें।
एक अक्टूबर राशि वृष करियर।
आज कार्यस्थल पर कुछ सकारात्मक बदलाव दिखाई देंगे। यदि आप स्थानांतरण के विषय में सोच रहे हैं तो वो आज संभव है, अथवा पदोन्नति या वेतन वृद्धि मिल सकती है। इनमें से कुछ भी हो, आपका सकारात्मक विकास निश्चित है।
एक अक्टूबर राशि वृष फाइनेंस।
अपने व्यवसाय में होने वाले छोटे मोटे उतार चढ़ाव से आप विचलित न हों। व्यवसाय में अच्छी सफलता के लिए आप निरंतर कठिन परिश्रम करते रहें। आपके आसपास के लोग आपके व्यवसाय के तरीकों की सराहना करेंगे। अतः आप उन महत्वपूर्ण व्यवसायियों से व्यवसाय के अच्छे गुण अपनाने की कोशिश करें। वे व्यक्ति जो आश्वस्त हैं कि व्यवसाय के प्रति समर्पित हैं तथा वे आर्थिक जोखिम उठाने को तैयार हैं, उन्हें अच्छे व्यवसाय के अवसरों की कोई कमी नहीं है।
एक अक्टूबर राशि वृष हेल्थ।
आज आपकी सेहत चमकती नजर आएगी और इस चीज को दूसरे लोग भी महसूस करेंगे। आज आप मानसिक और शारीरिक दोनों तरीके से खुद को स्वस्थ पाएंगे। आज मानसिक तनाव भी कम होगा, इसलिए आज आप पूरी शक्ति से अपने घर वालों और दोस्तों के साथ खूब मस्ती कर पाएंगे।
एक अक्टूबर राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आपको वो प्रशंसा मिलेगी जिसकी आप अपेक्षा भी नहीं कर रहे थे। आपने निस्वार्थ भाव से काम किया जिसका फल अब आपको मिलेगा। शायद आपने अपना काम बहुत मेहनत से किया है और आपको इस बात का एहसास भी नहीं था कि उच्चाधिकारी आप पर नजर रखे हुए हैं। जब आपको आपके काम के लिए सराहा जाएगा तो आपको बहुत खुशी होगी। आपको कोई इनाम भी मिल सकता है।
एक अक्टूबर राशि मिथुन रोमांस।
आज काम के सिलसिले में आपकी किसी नए व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है। आपकी ओर निहारता हुआ कोई नया आदमी मिल सकता है। अपने काम से बिल्कुल हटने की जरूरत नहीं है, पर उसमें आप दिक्कत जरूर महसूस करेंगे। अगर ये व्यक्ति आपके प्रति रुचि रखता है तो अतिरिक्त कार्यभार को निपटाने में किसी सहयोगी की सहायता लें।
एक अक्टूबर राशि मिथुन करियर।
करियर में वृद्धि के लिए समय शुभ है। अगर आप पिछले कुछ समय से अपने करियर के बारे में कोई शुभ समाचार सुनने की प्रतीक्षा कर रहे थे तो अब किसी दोस्त या सहकर्मी से आपको वो शुभ समाचार मिल सकता है। अपने कान खुले रखें, क्योंकि आप इसे किसी भी कीमत पर खोना नहीं चाहेंगे। आपको पदोन्नति मिल सकती है या फिर वो नई नौकरी मिल सकती है जिसका इंतजार आपको बहुत समय से था।
एक अक्टूबर राशि मिथुन फाइनेंस।
अपने प्रोफेशन में किसी भी हालत में खुद को ढाल लेने की आपकी क्षमता के कारण आप आज फायदे में होंगे। आपके काम को प्रोत्साहन और आपको आर्थिक लाभ के संकेत हैं, इसलिए निश्चिंत रहिए, आपकी आर्थिक स्थिति सुधरेगी। बस आप अपनी तरफ से बेहतर काम करते रहिए, आपका बैंक अकाउंट बढ़ता रहेगा।
एक अक्टूबर राशि मिथुन हेल्थ।
आज आप कुछ परेशान रहेंगे। आपकी सोच आपको ज्यादा परेशानी में डाल सकती है। यह जब भी हो तो ध्यान रखें कि यह विचार अल्प समय के लिए हैं, इसलिए इन पर ध्यान न दें। अगर आप ऐसा करने में सक्षम नहीं हैं तो आप परेशान हो सकते हैं और आपके सामाजिक जीवन पर भी प्रभाव पड़ सकता है।
1 अक्टूबर राशि कर्क ओवरव्यू।
तैयारी कर लीजिए, आप अपने परिवार के साथ कहीं बाहर घूमने जा सकते हैं। ये यात्रा कोई छोटी सी पिकनिक भी हो सकती है या फिर कोई लंबी यात्रा भी हो सकती है। आज इस यात्रा का पूरा मजा लें।
1 अक्टूबर राशि कर्क रोमांस।
यदि आप लंबी दूरी के संबंध में हैं तो शायद आप हैरान हो सकते हैं। संभावना है कि आज आप दोनों में से कोई एक दूसरे से मिलने आ सकता है। अपने समय का पूरा लाभ उठाएं व अपने साथी को अपने दिमाग की सभी बातें पूरी तरह बताना न भूलें।
1 अक्टूबर राशि कर्क करियर।
आज का दिन विद्यार्थियों के लिए शुभ है। आपको आत्मविश्वास भरा हुआ मानस लेकर स्वयं पर यकीन करना चाहिए। आपका डर इस नींव को कच्चा कर देगा, इसलिए अपना श्रेष्ठ प्रदर्शन करें।
1 अक्टूबर राशि कर्क फाइनेंस।
आप पिछले कुछ समय से किसी नए व्यापार या संपत्ति में निवेश कर रहे थे। आज इसमें आगे बढ़ने के लिए बढ़िया दिन है। आपके सामने किसी अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में भी निवेश का मौका आएगा, जिसका आगे चलकर अच्छा फायदा दिखेगा। किसी बड़े संपत्ति लेन देन के लिए आज संयोग बन सकता है। अपने विकल्प खुले रखें।
1 अक्टूबर राशि कर्क हेल्थ।
आज आप अपनी स्वास्थ्य संबंधी क्रियाओं पर ध्यान देंगे। आज आप योग और ध्यान के बारे में सोचेंगे, जिससे आपका मानसिक स्तर सुधरेगा। आज आप ताज़ा खाना खाने पर ध्यान देंगे ताकि आप संतुलित आहार ले सकें। आप अपने मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे ताकि आपका मूड अच्छा बना रहे। आज आप जीवन के हर स्तर पर अच्छा महसूस करेंगे।
1 अक्टूबर राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आप यूं ही गप्पे मारते वक्त अपने शब्दों का चुनाव जरा सोच समझकर ही करें। आप किससे क्या कह रहे हैं इस बात का ध्यान रखें। आपके शब्दों को तोड़ मरोड़ कर आपके खिलाफ ही इस्तेमाल किया जा सकता है। अच्छा होगा कि आप यूं ही गप्पे मारने से बचें। आज आपको अपने कार्यालय या घर पर थोड़ा तनाव महसूस हो सकता है। संभावना है कि आपके आसपास के लोग गुस्से में रहें, जिसका असर आपके मूड पर भी पड़ सकता है। चिंता ना करें, ये समय भी बीत जाएगा। आप अपने कामों पर ध्यान दें। अपने काम पर ध्यान देने से आपका ध्यान परेशानियों पर नहीं जाएगा। सबका मूड जल्दी ही अच्छा हो जाएगा और सब कुछ ठीक हो जाएगा।
1 अक्टूबर राशि सिंह रोमांस।
अकेले व्यक्ति जो अपने ऑफिस के किसी व्यक्ति को प्रस्ताव भेजना चाहते हैं, आज धीरज रखें। जल्दबाजी के बजाय उस व्यक्ति को और अच्छी तरह जानने की कोशिश करें। ऐसी संभावना है कि यह प्रस्ताव उसकी तरफ से आ जाए।
1 अक्टूबर राशि सिंह करियर।
आज आपको अपने गुस्से पर पूरी तरह से काबू रखना चाहिए। किसी उच्चाधिकारी से लड़ाई होने की आशंका है। आप बहुत ही तनावपूर्ण महसूस करेंगे और अपने काम पर भी ध्यान केंद्रित नहीं कर पाएंगे। जब तक आप अपने इस खराब मूड से बाहर न निकलें, तब तक आपको शांत रहने की कोशिश करनी चाहिए।
1 अक्टूबर राशि सिंह फाइनेंस।
व्यापार में आप माहिर हैं। ग्राहकों को आप अपनी तरफ खींच ही लेते हैं। आज व्यापार में आपको फायदा मिलने वाला है। आज आपको अपने बॉस से कुछ बोनस भी मिल सकता है। आपके वरिष्ठ सहयोगी भी आपकी कड़ी मेहनत के कायल हो जाएंगे। आपके ग्राहक भी आपकी मेहनत देख रहे हैं। इस तरह चारों ओर से आपको आपके परिश्रम का फल मिलता दिखेगा। अपनी कामयाबी पर गर्व कीजिए।
1 अक्टूबर राशि सिंह हेल्थ।
अपनी त्वचा को लेकर सावधान रहें, कोई बीमारी हो सकती है। खुद को ढककर रखें और सूर्य से बचाकर चलें। अपनी त्वचा को सूर्य से जलने से बचाएं। अगर जरूरत हो तो डॉक्टर से सलाह लें।
1 अक्टूबर राशि कन्या ओवरव्यू।
आज शायद आप कुछ निराशा महसूस कर सकते हैं, लेकिन आज आप इस बात पर भी ध्यान देंगे कि आप किस तरह से नकारात्मकता को अपनी जिंदगी से निकाल सकते हैं। शिकायत करने से कुछ नहीं होगा, बल्कि आपके इस व्यवहार से आपका और आपके आसपास के लोगों का मूड ही खराब होगा। अपने थोड़े से प्रयास से आप अपनी खुशी को बढ़ा सकते हैं। इस दिशा में कदम बढ़ाएं, इससे आपको तो लाभ होगा ही, दूसरों को भी फायदा होगा।
1 अक्टूबर राशि कन्या रोमांस।
आप किसी के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित करने से पूर्व भली प्रकार सोच विचार कर लें। विवाह होने पर आपको अपने साथी की भावनाओं और इच्छाओं पर खरा उतरना होगा, इसलिए ये महत्वपूर्ण निर्णय भली प्रकार सोचकर ही लें।
1 अक्टूबर राशि कन्या करियर।
इस समय आप बिना ज्यादा प्रयास के सफलता प्राप्त कर लेंगे। भाग्य आपके साथ है। आपके कार्यालय में आपको प्रशंसा मिलेगी और आप पाएंगे कि आप सभी काम सही कर रहे हैं और वो भी बिना अधिक प्रयास के। बधाई हो। जब तक कि समय अच्छा है उसका पूरा लाभ उठाएं।
1 अक्टूबर राशि कन्या फाइनेंस।
अगर आपके पास निवेश करने के लिए कोई अतिरिक्त पैसा है तो आपको निवेश के कई सारे विकल्पों पर विचार करना चाहिए। लंबे समय के निवेश के ख्याल से संपत्ति में पैसा लगाना ठीक रहेगा। अपने व्यापार में भी अलग-अलग योजना बनाकर उसमें निवेश कर आप आज के दिन का लाभ उठा सकते हैं। आज सभी तरह के विकल्पों पर विचार कर लें। कुछ ऐसे विकल्प सामने होंगे जो आपको पहले कभी नहीं दिखे थे।
1 अक्टूबर राशि कन्या हेल्थ।
आज आपकी नई चीजों का आविष्कार करने में दिलचस्पी बढ़ेगी। आज आप कुछ ऐसा बनाएंगे जो आपने पहले कभी ना बनाया हो। आज आप बड़े चाव से खाना खाएंगे। आप रोजमर्रा की जिंदगी से हटकर कुछ अलग बनाएंगे जिसे आप बेहद पसंद करते हैं।
1 अक्टूबर राशि तुला ओवरव्यू।
आज किसी पारिवारिक समारोह की संभावना है, इसलिए कहीं बाहर जाने के लिए तैयार हो जाइए। ये मजे करने का समय है। ये पारिवारिक समारोह आपके व आपके परिजनों के लिए खूब सारी खुशियां लेकर आएगा। आज का दिन अपनों के साथ मजे करने का है। इस समय का पूरा आनंद लें।
1 अक्टूबर राशि तुला रोमांस।
आप चाहे विवाहित हों या अविवाहित, सभी जगह आपको रोमांस से परिपूर्ण मिलेंगी। कुछ अतिरिक्त समय निकालें जिसमें आप अपनी भावनाओं को अभिव्यक्त कर सकें। यदि आप विवाहित हैं तो किसी अनूठी रोमांटिक हरकत से अपने साथी को आश्चर्यचकित कर दें। आपका साथी वास्तव में आपकी इस चौंका देने वाली हरकत की तारीफ करेगा।
1 अक्टूबर राशि तुला करियर।
आज आप अच्छे दिख रहे हैं, अच्छा महसूस कर रहे हैं। कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए शुभ है। आपके आकर्षण व कार्यक्षमता से कार्यक्षेत्र में आपको बहुत ही लाभ होगा। आज आप अपने व्यक्तिगत प्रयासों से ही व्यावसायिक सफलता प्राप्त कर सकेंगे।
1 अक्टूबर राशि तुला फाइनेंस।
पैसे रुपए के मामले में आज आपको थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा। भविष्य के लिए पैसा बचाने के लिए ये भी सावधानी रखना जरूरी है कि आप अपना पैसा किन बचत योजनाओं में लगा रहे हैं। अगर अचानक कोई पैसा आज हाथ लगे तो उसे तुरंत बैंक में जमा कर दीजिए।
1 अक्टूबर राशि तुला हेल्थ।
आज आप कुछ आराम महसूस करेंगे। अगर आप अपनी कूल्ह या कमर की परेशानी से परेशान हैं तो आराम करने से आपको अच्छा महसूस होगा और आपके काम करने की क्षमता भी बढ़ेगी और दर्द से आराम मिलेगा। आज आपको महसूस होगा कि आपकी सेहत पहले से सुधर रही है, इसलिए चिंता ना करें।
1 अक्टूबर राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आपकी रोज की दिनचर्या बदल जाएगी। ये शायद आपके घर में शादी के समारोह की वजह से हो। आप इस समारोह में खूब मजा करेंगे और उन रिश्तेदारों से मिलेंगे जिनसे आप बहुत दिनों से नहीं मिल पाए हैं।
1 अक्टूबर राशि वृश्चिक रोमांस।
पिछले दिनों आपकी जिंदगी नए पार्टनर की संभावनाओं और गुपचुप प्रेम संबंधों से भरी रही है। आज भी ये स्थिति बनी रहेगी। इन दिनों को देख आप भी ये सोचेंगे कि प्यार की दुनिया में कब क्या हो कुछ नहीं बताया जा सकता। इन मौकों पर आनंद करें।
1 अक्टूबर राशि वृश्चिक करियर।
अगर आपको अपने काम में उपलब्धियों के लिए प्रशंसा मिले तो आपको अपने कार्यालय और उसके बाहर हो रही प्रतिस्पर्धा से सावधान रहना चाहिए। आपके विरोधी आप पर झूठा इल्जाम लगा सकते हैं, इसलिए किसी से भी कोई बात ना करें। आपके विरोधी सक्रिय हैं, लेकिन आप उनसे निपटना जानते हैं।
एक अक्टूबर राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज का दिन आपको सुनिश्चित रूप से उस प्राप्ति अथवा पदोन्नति के अवसर देगा जिसके विषय में आप लंबे समय से सोच रहे थे। आज अपनी गुणवत्ता का पूरा उपयोग कीजिए जिससे आपको लेकर किसी प्रकार की नकारात्मक बातें न हो सकें। आज का दिन आपको कोई अच्छा व्यापारिक अवसर दिला सकता है। ये समय सभी को प्रभावित करने का है, तो खुद को श्रेष्ठ सिद्ध करने के लिए चल पड़िए।
एक अक्टूबर राशि वृश्चिक हेल्थ।
योग को अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाने से आज आपको मानसिक शांति मिल जाएगी। ध्यान रहे, योग करने से ऊर्जा तो बढ़ेगी ही, रक्तचाप और पाचन क्रिया भी बेहतर होगी। ध्यान लगाने से आपको शांति मिलेगी और भावनात्मक विचार भी बदलेंगे।
एक अक्टूबर राशि धनु ओवरव्यू।
आज शायद आप खुद को अपनी इच्छाओं और जिम्मेदारियों के बीच झूलता हुआ पाएंगे। एक तरफ आप सामाजिक समारोह में बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहेंगे और दूसरी तरफ आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि आप अपना काम भी समय पर पूरा करें। ये संतुलन बनाए रखना तो कभी भी आपकी परेशानी थी ही नहीं, तो फिर देर किस बात की है? सबको खुश रखें।
एक अक्टूबर राशि धनु रोमांस।
आज आप चाहेंगे कि आप अपने चाहने वालों से घिरे रहें और आपको अतिरिक्त उत्साह एवं जोश मिल सके जिसकी आपको जरूरत है। आज आप पहचान करने में सक्षम होंगे कि कौन आपके पक्ष में है और कौन विपक्ष में। यदि आप अपने साथी को अपने पक्ष में पाते हैं तो क्यों ना सदा के लिए रिश्ता कायम कर लिया जाए।
एक अक्टूबर राशि धनु करियर।
व्यावसायिक क्षेत्रों में उन्नति के आसार हैं। आपकी कड़ी मेहनत के फलस्वरूप आपके अधिकारी आपको बोनस दे सकते हैं अथवा पदोन्नति भी संभव है। चाहे जो भी हो, आज का दिन प्रसिद्ध होने और पैसा कमाने का है।
एक अक्टूबर राशि धनु फाइनेंस।
आप अक्सर पैसे का हिसाब किताब रखने में भुलक्कड़ हैं, इसलिए आज आप अपने खर्चे का ठीक हिसाब रखें। ये भी मुमकिन है कि आपने बैंक से रकम निकाली और उसे गैर जरूरी और छोटी-छोटी चीजों पर खर्च कर दिया जिसका आपने हिसाब तक नहीं रखा। इसलिए बहुत जरूरी है आज से आप हर छोटे बड़े खर्चे का पूरा पूरा हिसाब किताब रखें।
एक अक्टूबर राशि धनु हेल्थ।
आज खुद पर काबू रखें, कहीं किसी उच्च अधिकारी के सामने आप अपना संयम न छोड़ दें। आज आपको चैन नहीं मिलेगा और अपने काम पर ध्यान नहीं लगा पाएंगे। आप खुद का संयम बना के रखें। आप अपने साथी के साथ भी संयम बना के रखें।
एक अक्टूबर राशि मकर ओवरव्यू।
आज आप किसी तीर्थ यात्रा पर जाने की सोचेंगे। आपका रुझान आध्यात्म की ओर रहेगा। आप अपनी जिंदगी में धर्म के महत्व को भी जानना चाहेंगे। इस राह पर चलने से आपको खुशी मिलेगी।
1 अक्टूबर राशि मकर रोमांस।
आज आपका एक निराशापूर्ण संबंध टूट सकता है। इसे रोकने के लिए आवश्यक है कि आपस में बातचीत करें, खुलकर अपने दिल की बात अपने साथी से करें।
1 अक्टूबर राशि मकर करियर।
अगर आप अपनी नौकरी बदलने के बारे में सोच रहे हैं तो आज आपको थोड़ी परेशानी होगी। ध्यान रखें कि आप जितने ऊंचे पद पर होते हैं, नौकरी बदलना आपके लिए उतना ही मुश्किल हो जाता है। साथ ही आपको नौकरी बदलने से पहले सभी अच्छी बुरी बातों पर एक बार फिर से विचार कर लेना चाहिए। अगर आपने निश्चय कर ही लिया है तो आप अपनी तलाश शुरू कर सकते हैं।
1 अक्टूबर राशि मकर फाइनेंस।
आज आप अपने आप को बहुत ऊर्जावान एवं सकारात्मक अनुभव कर रहे हैं, क्योंकि आपकी जिंदगी में बदलाव आने की संभावना है। इस सकारात्मक पहलू का अच्छा असर आपके बैंक खाते व आपकी कार्यशैली पर पड़ सकता है। सर्वदा खुश रहने का प्रयास करें तो आप यह पाएंगे कि इससे आपके जीवन पर अच्छा असर पड़ रहा है।
1 अक्टूबर राशि मकर हेल्थ।
आज आप ऊर्जावान और तनाव मुक्त रहेंगे। ये आपके लिए बहुत अच्छा आश्चर्य होगा। इन दिनों को खूब मस्ती में गुजारें, क्योंकि कम तनाव और खुशनुमा मूड आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा होगा। आज आपको बाहर जाकर मस्ती करने का मौका मिलेगा, इसलिए इन दिनों को मस्ती में गुजारें।
1 अक्टूबर राशि कुंभ ओवरव्यू।
अपने दरवाजों को ठीक से बंद करके रखें, नुकसान हो सकता है। इस बात का ध्यान रखें कि आपका घर पूरी तरह से सुरक्षित हो, वरना बेकार का नुकसान उठाना पड़ सकता है। अपने कीमती सामान को यूं ही कहीं पर भी ना छोड़ें, पछतावे से सुरक्षा भली।
1 अक्टूबर राशि कुंभ रोमांस।
आज के दिन आप अपने साथी के साथ सहयोग की अपेक्षा करेंगे और वो भी आपको पूर्ण रूपेण सहयोग देने में खुशी महसूस करेगा। आप अपने साथी से सहयोग लेने में न हिचकें, क्योंकि वो आपको सहयोग देने की भरपूर कोशिश करेगा। फलस्वरूप आपको अपनी मेहनत का अच्छा फल मिलेगा।
1 अक्टूबर राशि कुंभ करियर।
इस समय आप कोई गंभीर काम करने के मूड में नहीं हैं। अगर आप काम के बीच में थोड़ा आराम कर लें और कुछ अलग करने की कोशिश करें तो आपकी उत्पादकता और बढ़ जाएगी। अपनी सोच छोटी ना रखें, बल्कि बड़ा सोचें।
1 अक्टूबर राशि कुंभ फाइनेंस।
आप पिछले कुछ दिनों में कोई बड़ी खरीदारी करने की सोच रहे हैं, शायद कोई नई कार या बाइक, तो आज ये खरीदारी करने का शुभ दिन है। आर्थिक मामले में आज का दिन आपके अनुकूल है, तो आज अपनी कार या बाइक के सही मॉडल का चुनाव कर ही लें।
1 अक्टूबर राशि कुंभ हेल्थ।
आज आप अपनी तरफ से अच्छा दिखने की पूरी कोशिश करेंगे और आपके इस आत्मविश्वास को आपके आसपास के लोग भी देखेंगे। आज आपको ऐसा लगेगा जैसे सबकी आंखें आप पर ही गड़ी हों। आत्मविश्वास आपकी त्वचा में निखार लाएगा, इसलिए आप अपनी अच्छाइयों को याद करते रहें।
1 अक्टूबर राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपको शायद थोड़ा तनाव महसूस हो क्योंकि आपके परिजन आपसे मदद मांगने को आएंगे। आज आपको कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी भी लेनी पड़ सकती है। आपको जो भी करने को कहा जाए पूरे मन से करें, क्योंकि आपका परिवार बदले में हमेशा आपकी मदद करेगा। इस समय आपके परिवार वाले शायद आपसे मदद की उम्मीद लगाए बैठे हैं।
1 अक्टूबर राशि मीन रोमांस।
आज आपके किसी नए व्यक्ति के साथ रिश्ते बनने की प्रबल संभावना है। कुछ करने से पहले निश्चित कर लें कि ये सिर्फ आकर्षण तो नहीं, क्योंकि उससे आपको बाद में निराशा ही हाथ लगेगी। पहली मुलाकात में ज्यादा जज्बाती होने की बजाय लंबे रिश्ते की नींव डालने में विश्वास रखें।
1 अक्टूबर राशि मीन करियर।
आप जो भी काम करेंगे उसमें अपनी जान डाल देंगे और अपने रास्ते में आने वाली परेशानियों को लांघ जाएंगे। आप बड़े हिम्मत वाले हैं और काम के बोझ में भी हार नहीं मानते। ये आपकी वो काबिलियत है जो ज्यादातर लोगों में नहीं होती। इस राह पर आगे बढ़ते रहें।
1 अक्टूबर राशि मीन फाइनेंस।
पर्यटन के क्षेत्र में कार्यरत व्यक्तियों के लिए आज धन लाभ का दिवस है। आज अपने काम के कुछ अधिक घंटे देते हुए उस अवसर का पूरा लाभ लीजिए जो आपके व्यवसाय को लाभ देने के लिए आ रहा है। आपके व्यक्तिगत प्रयास व प्रतियोगिता आपको विजयश्री दिलवाएगी। पिछले समय के पाठ आपको सही निवेश के लिए प्रेरित करेंगे।
1 अक्टूबर राशि मीन हेल्थ।
अगर आप छाती के दर्द या फिर गले की समस्या से परेशान हैं तो लापरवाही ना करें। स्थिति गंभीर नहीं है तो ध्यान रहे आप खुद को आराम दें और खान पान पर विशेष ध्यान दें। अगर स्थिति ज्यादा गंभीर है तो डॉक्टर से मिलें। सांस लेने में दिक्कत या फिर कंठ सूखा होने पर लापरवाही ना करें।